इस मॉड्यूल में हम रिसर्च टूल्स की बात को आगे बढ़ाएंगे और एक और ब्रॉडर क्लासिफिकेशन जो आपको अमूमन एजुकेशनल रिसर्च में देखने को मिलती है उनको हम कहते हैं Personality Tests. अमूमन लोग इस बात पे रिसर्च करने में इंटरेस्टेड होते हैं कि लोगों की शख्सी खसूसियात क्या हैं और उन शख्सी खसूसियात की फिर आगे इम्प्लीकेशंस हैं, उनकी पर्सनैलिटी की ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर पे, लोगों की तरफ रवैये पे, उनकी पर्सनैलिटी की वजह से उनका दूसरों पे असर अंदाज होना, इन चीज़ों से बहुत सारे एजुकेशनल मैटर्स जुड़े हुए हैं। मसलन हेड टीचर्स की पर्सनैलिटी का असर असातिज़ा इकराम की परफॉर्मेंस के ऊपर, असातिज़ा की पर्सनैलिटी किस तरह से रोल प्ले करती है तलबा की करेक्टर बिल्डिंग के अंदर। तो ये तमाम पर्सनैलिटी से रिलेटेड मामलात हैं और इस पर बहुत सारी रिसर्च की जाती है। इसी तरह लोगों ने ओवर the period बहुत सारे Personality Tests बनाए हुए हैं। आप चाहें तो अपनी रिसर्च में इनमें से बने बनाए टूल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, चूज़ कर सकते हैं। आप अपना टूल बनाना चाहें पर्सनैलिटी मेजर का तो भी आप बना सकते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे इनका रिव्यू या इन टूल्स का इस्तेमाल आपको हेल्पफुल होता है इस कंस्ट्रक्ट को समझने में। Personality Tests में आप पर्सनैलिटी ट्रेट्स, पर्सनैलिटी करैक्टरिस्टिक्स और पैटर्न्स ऑफ बिहेवियर इंसानों के, अगर आप इन चीज़ों को स्टडी करने जा रहे हैं तो इनको हम कहते हैं कि आप उसकी पर्सनैलिटी को स्टडी करने चाह रहे हैं। इससे आपको लोगों के या मुख्तलिफ़ तरह की पर्सनैलिटीज़ के की स्ट्रेंथ्स और उनकी वीकनेसेस को समझने में मदद मिलती है। आप लोगों के थिंकिंग पैटर्न्स, उनकी शख्सियत से जोड़ के देखते हैं कि किस नौइयत की शख्सियत होगी तो किस तरह के थिंकिंग पैटर्न्स हैं, किस तरह की फीलिंग्स होती हैं, कैसे बिहेव करते हैं मुख्तलिफ सिचुएशंस में। जब आपकी रिसर्च इस इनमें से किसी एक या एक से ज़्यादा एरियाज़ को फोकस कर रही होगी तो आप Personality Tests का इस्तेमाल करते हैं। Personality Tests में भी बेशुमार तरह की इन्वेंट्रीज़ या टेस्ट बने हुए हैं और ये भी रिसर्च का एरिया बहुत पुराना है, सो लिहाजा इसमें भी बहुत सारा काम हो चुका हुआ है। लोगों ने इसको मुख्तलिफ़ एंगल्स के साथ डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है पर्सनैलिटीज़ को। मिसाल के तौर पे ये बहुत ही कॉमनली इस्तेमाल होने वाली जो इन्वेंट्री है इसमें वो मायर्स ब्रिग्स टाइप इंडिकेटर्स हैं।
आप देखिए कि इसमें पर्सनैलिटी को उसने मुख्तलिफ एक्सट्रीम्स पे दो एक्सट्रीम्स के दरमियान रख के लोगों से मेज़र करवाया, यानी उसने तमाम पर्सनैलिटी की डायमेंशंस को डायकॉटमसली दो एंड्स में डिस्ट्रीब्यूट किया और फिर कहा कि आप बताइए कि आप कहाँ पे फॉल करते हैं। मसलन एक्सट्रोवर्ट होना, इंट्रोवर्ट होना, एक एंड पे ये बना दिया, दूसरे एंड पे ये बना दिया। इसी तरह से सेंसिंग वर्सेस इंट्यूशन, यानी आपने इंसान की सिफ़ात पर्सनैलिटी की ली, उनके दो दो एंड्स मुतय्यन किए, एक एंड और फिर दूसरा एंड, यानी जिन दो लिमिट्स के दरमियान वो रवैया या वो वो करेक्टरिस्टिक एग्जिस्ट करता है और वो अपोजिट हैं, तो फिर आपको मुख्तलिफ सवालों के ज़रिए जज किया कि आप उनमें से कहाँ फॉल करते हैं। तो इसने तकरीबन 16 डिफरेंट तरह की पर्सनैलिटीज़ को आइडेंटिफाई करने का इसमें इंतज़ाम मौजूद है। इसी तरह 16 पर्सनैलिटी फैक्टर क्वेश्चनेयर एक और बहुत ही वाइडली यूज़ होने वाला टूल है इस मामले में। ये लोगों की जो पर्सनैलिटी है उसमें warmth, reasoning, emotional stability, dominance, sensitivity, ये तमाम शख्सियत के पहलू हैं। ये इस तरह के 16 डिफरेंट फैक्टर्स को मेज़र करके आप लोगों की पर्सनैलिटी या मुख्तलिफ ग्रुप्स ऑफ इंडिविजुअल्स की पर्सनैलिटी को आप इसमें क्लासिफाई कर सकते हैं। इसी तरह होगन्स पर्सनैलिटी इन्वेंट्री है। बाय नेचर अगर आप देखिए तो ये जितने भी हैं यहाँ लिखे हुए, ये तमाम के तमाम बुनियादी तौर पे लिटरेचर से पर्सनैलिटी के फीचर्स ड्रॉ करते हैं और फिर उनको क्वेश्चनेयर्स में अपने टूल्स के अंदर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से एड्रेस करके उसके जनरेटेड Data से लोगों की पर्सनैलिटी का अंदाज़ा लगाते हैं। और ये भी अगेन जैसे मैं हर दफ़ा आपसे कहता हूँ कि ये सिर्फ पांच ही तरह के Personality Tests नहीं पाए जाते, बहुत सारे टेस्ट हैं जो इस इन कैटेगरीज में फॉल करते हैं। हमने सिर्फ यहाँ वो लिखे जो रिसर्च में अमूमन लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा और भी टेस्ट हैं जो पर्सनैलिटी को मेज़र करने के काम आते हैं।